आज हम शेयर करने वाले हैं हम सभी की फेवरेट आम की आइसक्रीम की रेसिपी। गाइस, आम का सीज़न हो और आम की आइसक्रीम घर में ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और अगर हमें mango ice cream बनाने का कोई ऐसा राज पता चल जाए या फिर कोई ऐसी टेक्निक पता चल जाए कि उसको बनाने में कोई झंझट भी ना हो, इसमें लगने वाली चीज़ें भी साधारण हो जो हमारे घरों में मिल जाए और स्वाद ऐसा कि मुँह में रखते ही घुल जाए, एकदम क्रीमी टेक्सचर और ताज़े मैंगो के पल्प से भरा हुआ ये फ्लेवर। तो गाइज़, आज हम लेकर आए हैं कुछ ऐसी ही आम की आइसक्रीम की रेसिपी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर कीजिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और आप देख रहे हैं foodzlife. और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो हमारे साथ इसके पिक्चर्स एंड फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए mango ice cream बनाना शुरू करते हैं। हमने दो बड़ी साइज़ के आम को छीलकर काटकर उसका पल्प ले लिया है। आप कोई भी आम का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पर सफ़ेद आम का इस्तेमाल किया है। इसे काफ़ी जगह पर बादाम आम भी बोलते हैं। ये दिखने में ऊपर से चिकना और एकदम पीला होता है। इसके पल्प में रेशे बिल्कुल भी नहीं होते और ये मीठा ज़्यादा होता है। इसकी मिठास के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर एक तिहाई कप चीनी ले ली है। आम के पल्प को मिक्सी के एक ब्लेंडर जार में शिफ्ट कर लेंगे। अब इसके साथ ही हम इसमें शुगर भी ऐड कर लेंगे क्योंकि ये क्रिस्टल शुगर है, ये अच्छे से इसके साथ ब्लेंड हो जाएगी। मीठा आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। स्मूथली ब्लेंड कर लेंगे इसे। अब हम इसे छान लेंगे। हो सकता है इसमें एक आध रेशे हो, वो अलग हो जाएंगे इससे और हमें मिल जाएगा एक स्मूथ क्रीमी टेक्सचर वाला पल्प। तो लीजिए, हमारा आम का पल्प भी छनकर रेडी है। अब आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। ये देखिए इसका टेक्सचर एकदम क्रीमी जेली जैसा है। तो हमारा पल्प रेडी हो चुका है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तैयार आम के पल्प को हम मिक्सी के ब्लेंडर जार में अगेन शिफ्ट कर लेंगे। आइसक्रीम बनाने का ये बहुत ही ज़्यादा इजी तरीका है जिसमें आपको एकदम नेचुरल फ्लेवर आएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है आइसक्रीम। गारंटी है कि आपको ये आइसक्रीम ज़रूर पसंद आएगी। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे मलाई। ये ताज़ी मलाई है, एक तिहाई कप। जब हम घर में दूध उबालते हैं ऊपर जो मलाई इकट्ठी हो जाती है ये वही मलाई है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप अमूल की फ्रेश क्रीम ले सकते हैं, वो भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही हम जितनी हमने मलाई ली थी उतना ही हम फुल क्रीम दूध ऐड करेंगे, मतलब फुल फैट वाला दूध एक तिहाई कप। अब लास्ट में हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। ये लास्ट इंग्रेडिएंट हमारा सबसे खास इंग्रेडिएंट है। ये एक तिहाई कप है, यानी कि जितना दूध जितनी मलाई उतना ही मिल्क पाउडर ऐड करना है। गाइस, अगर आप चाहते हैं कि आपकी आइसक्रीम बिल्कुल मार्केट जैसी बने, बिल्कुल खास हो, एकदम अलग टेस्ट और फ्लेवर आए, तो फिर ये पाउडर ज़रूर ऐड कीजिए। इसे ऐड कर देने से हमारी आइसक्रीम बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर वाली और एकदम रिच फ्लेवर वाली बनेगी। इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे एंड then अब इसे ब्लेंड कर लेंगे पल्स मोड पे। रुक रुक के ब्लेंड करना है तीन से चार बार। तो लीजिए तैयार है हमारी आइसक्रीम जमाने के लिए ये बटरी और सिल्की टेक्सचर वाला ये मटीरियल।
इसमें ना ही हमने कोई अरारोट, ना ही कॉर्नफ्लोर, ना ही आटा, कुछ भी यूज़ नहीं किया है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट आया है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी आइसक्रीम कितनी ज़्यादा स्मूथ और सिल्की एकदम मुंह में मेल्ट होने वाली बनने वाली है। अब हम ये आइसक्रीम मटेरियल शिफ्ट करेंगे एक प्लास्टिक के एयर टाइट कंटेनर में। ये है फ्रीज़र सेफ प्लास्टिक का गुड फूड ग्रेड क्वालिटी का प्लास्टिक मटेरियल। इसमें हम इसे फ्रीज़ करेंगे, डीप फ्रीज़ करेंगे, इसे थोड़ा टैप करेंगे, इवन कर देंगे ऊपर से। ये सारा मटेरियल हमने इसमें पोर कर लिया है और अब हम इसे थोड़ा सा टैप करने के बाद एक क्लिंग रैप से इसे कवर करेंगे। अगर क्लिंग रैप नहीं है तो आप कोई भी पॉली शीट, पॉली बैग ले लीजिए। इसमें आइस क्रिस्टल ना जमे इसके लिए आप क्लिंग रैप को अंदर से और फिंगर से इसे अंदर की ओर पुश कर दीजिए आइसक्रीम के लेवल के ऊपर। बिल्कुल ये टच में रहेगा तो आइस क्रिस्टल नहीं जमेगा। एक और क्लिंग रैप हमने ऊपर से कवर कर दिया है और इसे 10 से 12 घंटे के लिए हम डीप फ्रीज़र में डालेंगे। यदि आपको डाउट है कि इसमें आइस क्रिस्टल जमेगा तो आप इसे 2 से 3 घंटे के बाद आइसक्रीम को थोड़ा सा मिक्सर ब्लेंडर जार में डालकर चर्न कर दीजिए। वैसे हमने इसमें एकदम एयर टाइट कंटेनर लिड ली है, इससे इसमें आइस क्रिस्टल नहीं जमेगा। तो चलिए इसे डालते हैं फ्रीज़र के अंदर। मिलते हैं 10 से 12 घंटे के बाद। 12 घंटे के बाद हमारी आइसक्रीम एकदम अच्छे से जम चुकी है। अब हम इसका क्लिंग रैप हटा देंगे और चूँकि हमने इसमें क्लिंग रैप अंदर की ओर इंसर्ट कर रखा था तो इसमें आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं जमी है और ये बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर वाला बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर लाने के बाद स्कूप आउट करेंगे। अगर आपके पास स्कूपर नहीं है तो आप कोई स्पून ले लीजिए या फिर बड़ी कलची, उससे भी स्कूप आउट करके इसे सर्व कर सकते हैं या फिर इसके स्लाइसेस कट करके भी सर्व कर सकते हैं। ठंडी ठंडी आइसक्रीम को सर्व करेंगे कुछ चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स के साथ, जो कि दिखने में और खाने में दोनों में टेस्टी लगता है। और गाइज़, अगर आपको ये आइसक्रीम बनाने में फ्रेश फ्रूट्स नहीं मिलता है, फ्रेश मैंगो नहीं मिलता है, तो आप पल्प ले लीजिए जो कि ईजिली अवेलेबल है, मार्केट में केन्स में आता है। और अगर आपके पास मिल्क पाउडर भी नहीं है तो आप दूध को उतना गर्म कीजिए, रिड्यूस कीजिए, हाफ क्वांटिटी या फिर वन फोर्थ क्वांटिटी बचने तक, उसके बाद इसमें इस्तेमाल कीजिए। तो गाइस ट्राई कीजिए आप भी ये रेसिपी। अगर आपको इजी सी और टेस्टी सी रेसिपी पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए गाइस और शेयर कीजिए। और अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए। Thank you for watching, have a great day.